पद्वनाब स्वामी मंदर के साथवे दर्वाजे का क्या है रहस्य? क्या साथवा तहखाना खुलते ही आजाएगा प्रलै? क्यूं आज तक कोई नहीं खोल पाया साथवा द्वार? आखिर तहखाने के पीछे से किसकी गुंचती हैं आवाजे? भगवान विश्णों को समर्पेत पद्धनाफ स्वामी मंदर केरल के तेरुवंत पुरम मिस्थित हैं ये भारत के प्राचीन और मशूर मंदरों में से एक हैं साथ ही इसके गिंती दुनिया के कुछ रहसमय जगव में भी होती है जिसकी वज़ा यहां के ऐसे कई रहसे हैं जुने कई कोशिशों के बाद भी लोग इसको सुलझा नहीं पाए हैं इस मंदर का साथवा दर्वाजा हर किसी के लिए एक पहेली बना हुआ है तो दोस्तों आज हम इस वीडियो में आपको बताएंगे विश्णु जी के इस धाम की कुछ अनसुलझी कहानिया तो आईए जानते हैं आखिर क्या है इस मंदर का रहस्या सबसे बहले आपको बता दें कि इस मंदर को छटवी श्रताबदी में त्रावण कोर के राजाने बनवाया था जिसका जिक्र नौवी श्रताबदी के ग्रंथों में भी है कथाओं के अनुसार श्रीकृष्ण के बड़े भाई बलराम इस जगाय थे और उन्होंने यहीं भगवान के लिए प्रसाद भी बनाया था मंदर के गर्ब ग्रिह में भगवान विश्नों की विशाल शैनमुद्रा में प्रतिमा है इस प्रतिमा में भगवान विश्नों शेशनाग पर विराजमान है इस मंदर में एक सोनिक का स्थम्भ भी बना हुआ है जो मंदर के सौंदर्य को और भी बढ़ा देता है इस मंदर के खासियत है कि इस भवन में प्रवेश करने के लिए पुरुशों को धोती और महिलाओं को साड़ी पहन कराना अनिवार्य है और तो और इस मंदर में सिर्फ हिंदू ही प्रवेश कर सकते हैं गैर हिंदूओं का इस मंदर में जाना वर्जित है इस मंदर की सबसे रह समय चीज है इसका सात्वा दर्वासा कहा जाता है कि इस मंदर में कुल साथ तहखाने हैं हर एक तहखाने के बाहर तीन अलग-अलग धातू के दर्वासे हैं इन तहखानों में से छे को खोला जा चुका है अभी इस मंदर का सात्वा तहखाना बाकी है कहते हैं कि अगर इस तहखाने को खोलने की कोशिश के गई तो प्रलय भी आ सकती है वहां के लोगों का मानना है कि इस दर्वाजे के पीछे से कुछ अजीब सी आवाजे आती हैं जैसे कोई विशाल सर्प खजानी की रक्षा कर रहा हो मानिताओं के रुसार त्रावर कोर के महराज ने बेश कीमती खजानी को इस मंदर के तहखाने और मोटी दीवारों के पीछे छुपाया है जिसके बाद हजारों सालों तक किसी ने इन दर्वाजों को खोलने की हिमाकत नहीं की और इस तरह से बाद में इसे शापित माना जाने लगा कधाओं के रुसार एक बार खजानी की खोच करते हुए किसी ने साथवे दर्वाजे को खोलने की कोशिश की लेकिन कहते हैं कि जहरीले साबों के काटने से सब की मौत हो गई कहा जाता है कि इस मंदर के खजाने में दो लाग करोड का सोना है मगर इतिहास कारों के अनुसार असल में इसकी अनुमानित राशी इससे कहीं दस गुना ज़्यादा भी हो सकती है इस खजाने में सोनी चांदी के महंगे चेन, हीरा, पन्ना, रूबी, दूसरे कीमती पथर, सोनी की मूर्तियां रूबी जैसे कई बेश कीमती चीजें हैं जिनकी असल कीमत आंकना बेहत मुश्किल है बताया जाता है कि ये दुनिया का सबसे धनी हिंदु मंदर है जिसमें बेश कीमती हीरे जवारात जड़े है ऐसा भी कहा जाता है कि अगर इस तैखाने को खोला गया तो मंदर नश्ट भी हो सकता है जिससे भारी प्रले तक आ सकती है इस तैखाने के दर्वाजे पर दो साप बने हुए हैं जो इस द्वार की रक्षा करते हैं और हैरान करने वाली बात ये है कि इसमें कोई नटबोर्ड या कबजा नहीं है इसी तरह की और भी जानकारी लेने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन दबाएं अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रही हैं तो वीडियो को लाइक और शेयर करें चाथ ही अपनी राए कॉमेंट बॉक्स में सरूर बताएं धन्यवाद